हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंशु आपकी हिंदी टीचर। आज हम लोग क्लास फोर का चैप्टर नाइन स्वतंत्रता की ओर इस चैप्टर को पढ़ेंगे। अभी स्टार्ट करते हैं। धनी को पता था कि आश्रम में कोई बड़ी योजना बन रही है, पर उसे कोई कुछ न बताता। वे सब समझते हैं कि मैं नौ साल का हूँ, इसलिए मैं बुद्धू हूँ, पर मैं बुद्धू नहीं हूँ। धनी मन ही मन बड़बड़ाया। यानी कि ये स्वतंत्रता की ओर, यानी इसे आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा देश पहले परतंत्र था तो स्वतंत्रता के लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई थी, बहुत सारी योजनाएँ बनाई गई थी, तो उसी से संबंधित ये चैप्टर है। तो धनी धनी यानी एक छोटा सा बच्चा था। तो आश्रम में कुछ लोग अपना सब योजना, कोई प्रोग्राम बना रहे थे, मतलब भावी कार्यों की योजना का मतलब आपको मैंने बताया था, भावी कार्यों की व्यवस्था यानी आगे क्या करना है किसी काम के लिए लोग योजना बना बना रहे थे, पर उसे कोई कुछ न बता था। उसको सब लोग समझते थे कि वो छोटा सा बच्चा है तो इसलिए उसको कोई कुछ न बताता। घर में पर मैं बुद्धू नहीं हूँ, धनी मन ही मन बड़बड़ाया। धनी सोचा कि मैं छोटा हूँ तो लोग मुझे बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन मैं बुद्धू नहीं हूँ। धनी और उसके माता पिता बड़ी खास जगह में रहते थे, अहमदाबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में। यानी कि ये साबरमती आश्रम है जो इसमें महात्मा गांधी रहते थे, उसमें उनकी मीटिंग ये सब होती है ना, योजना ये सब बनती थी, उसमें लोग जाकर स्वतंत्रता के लिए चर्चे किया करते थे, मीटिंग हुआ करती थी, जहाँ पर पूरे भारत से लोग रहने आते थे। गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। जब वे आश्रम में ठहरते तो चरखों पर खादी का सूत काटते, भजन गाते और गांधी जी की बातें सुनते। साबरमती में सबको कोई ना कोई काम करना होता, खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, कुएँ से पानी लाना, गाय और बकरियों को बकरियों का दूध दूहना और सब्जी उगाना। यानी कि जितने भी लोग रहते थे उनको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता था। धनी का काम था बिन्नी की देखभाल करना। बिन्नी कौन थी? बिन्नी आश्रम की एक बकरी थी। धनी को अपना काम पसंद था क्योंकि बिन्नी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी। धनी को उससे बातें करना अच्छा लगता था, यानी कि वो जो बिन्नी थी, बकरी थी, उसके साथ उसे रहना धनी को बहुत अच्छा लगता था। वो उसी को अपना दोस्त समझता था। उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिलाकर उसके बर्तन में पानी डालते हुए पानी डालते हुए बोला, कोई बात ज़रूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैठकर बातें करते हैं। कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूँ। बिन्नी ने घास चबाते हुए सिर हिलाया। अब बकरी तो ऐसे है कि वो ऐसे ही भी सिर हिलाते रहती है, लेकिन क्योंकि वो उसकी दोस्त थी तो उसे वो अपने मन की बातें कहा करता था। जैसे कि वह धनी की बात समझ रही हो। धनी को भूख लगी। कूदती फांदती बिन्नी को लेकर वह रसोई घर की तरफ़ चला। उसकी माँ चूल्हा फूंक रही थी और कमरे में धुआँ भर रहा था। अम्मा, क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं? उसने पूछा। खांसते हुए माँ बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं। यात्रा कहाँ जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया। समुद्र के पास कहीं। अब सवाल पूछना बंद करो और जाओ यहीं से, यहाँ से धनी। अम्मा ज़रा गुस्से से बोली, पहले मुझे खाना बनाने दो। धनी सब्ज़ी की क्यारियों की तरफ़ निकल गया जहाँ बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। बिंदा चाचा, धनी उनके पास बैठ गया। आप भी यात्रा पर जा रहे हो, जा रहे हैं क्या? बिंदा ने सिर हिलाकर मना किया। उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावले होकर पूछा, कौन जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है? उतावला यानी कि बेचैन होके, मतलब परेशान होके पूछा कि कौन कौन जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों, क्या हो रहा है? बिंदा ने खोदना रोक दिया और कहा, तुम्हारे सब सवालों के जवाब दूँगा, पर पहले इस बकरी को बांधो, मेरा सारा पालक चबा रही है। धनी बिन्नी को खींच कर ले गया और पास के नींबू के पेड़ से बाँध दिया। फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नाम की जगह पर दांडी नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुँचेंगे। गाँव और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। दांडी पहुंचकर वे वे नमक बनाएँगे। नमक? धनी चौंक कर उठ बैठा। नमक क्यों बनाएँगे? वह तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है। हाँ, मुझे मालूम है, बिंदा हंसा, पर महात्मा जी की एक योजना है। यह तो तुम्हें पता ही है कि वह किसी बात के विरोध में ही यात्रा करते हैं या जुलूस निकालते हैं ना। जुलूस का मतलब बहुत सारे लोग मिलकर मतलब कहीं जाते हैं। हाँ, बिल्कुल सही है, मैं जानता हूँ। वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकालते हैं, जिससे कि उनके खिलाफ लड़ सकें और भारत स्वतंत्र हो जाए। पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं? यह तो समझदारी वाली बात नहीं है। बिल्कुल धनी, क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है? यानी कि पहले नमक पर टैक्स देना पड़ता था, तो वही नमक पर कर देना पड़ता है। अच्छा, धनी हैरान रह गया।
नमक की ज़रूरत सभी को सभी को है। इसका मतलब है कि हम भारतवासी गरीब से गरीब भी यह कर देता है। बिंदा चाचा ने आगे समझाया, लेकिन यह तो सरासर अन्याय है। धनी की आँखों में गुस्सा था। हाँ, यह अन्याय है। इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है, यानी कि उनको नहीं बनाना है। महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने यह बात ठुकरा दी। इसलिए उन्होंने निश्चय किया कि वे दांडी चलकर जाएँगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएँगे। एक महीने तक पैदल चलेंगे। धनी सोचकर परेशान हो रहा था, गांधी जी तो थक जाएँगे, वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि यदि वे इस लंबी यात्रा पर दांडी तक पैदल जाएँगे तो यह खबर फैलेगी। जैसे यहाँ आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है कि गांधी जी अपने मित्रों के साथ, सहयोगियों के साथ, देखिए जाते हुए आपके बुक में है, यहाँ बीच में गांधी जी हैं, ये पहले का कोई फोटो होगा तो इसमें दिया गया है। तो ये नमक के लिए जा रहे हैं। अखबारों में फोटो छपेगी, रेडियो पर रिपोर्ट जाएगी और पूरी दुनिया के लोग यह जान जाएँगे कि हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए यह बड़े शर्म की बात होगी। गांधी जी बड़े ही अक्लमंद हैं ना, धनी की आँखें चमकी। मीना ने हंसकर कहा, हाँ वह तो है ही। दोपहर को जब आश्रम में थोड़ी शांति छाई, धनी अपने पिता को ढूँढने निकला। वह एक पेड़ के नीचे बैठकर चरखा कात रहे थे। पिताजी, क्या आप और अम्मा दांडी यात्रा पर जा रहे हैं? धनी ने सीधे काम की बात पूछी। मैं जा रहा हूँ, तुम और अम्मा यहीं रहोगे। मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ। बेकार की बात मत करो धनी, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे। आश्रम के नौजवान ही जा रहे हैं। धनी ने हट पकड़ ली। मैं नौ साल का बच्चा हूँ और आपसे तेज दौड़ सकता हूँ। देखिए जैसे इसमें गांधी जी का ये दिया हुआ है ना, इसमें गांधी जी के बारे में आपके बुक में बहुत सारी ये फोटो तस्वीर ये दी हुई है। आगे बढ़ते हैं। धनी के पिता ने चरखा रोककर बड़े धीरज से समझाया, सिर्फ वे लोग जाएँगे जिन्हें महात्मा जी ने खुद चुना है। ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूँगा, वह जरूर हाँ कहेंगे। धनी खड़े होकर बोला और वहाँ से चल दिया। गांधी जी बड़े व्यस्त रहते थे, उन्होंने उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं था, पर धनी को वह धनी को वह समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा। रोज सुबह वह आश्रम में पैदल घूमते थे, क्योंकि वो आश्रम में रहता था तो उसको पता था कि गांधी जी कब खाली रहते हैं, यानी कब फ्री रहते हैं, कब उनके पास लोगों की भीड़ होती है। अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, धनी बिस्तर छोड़कर गांधी जी को ढूँढने निकला। वे गौशाला यहाँ, यानी कि जहाँ पर गाय रहती हैं, गौशाला में गायों को देख रहे थे। फिर वह सब्जी के बगीचे में मटर और बंद गोभी देखते हुए बिंदा से बात करने लगे। धनी और बिन्नी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे। अंत में गांधी जी अपनी झोपड़ी की ओर चले। बरामदे में चरखे के पास बैठकर उन्होंने धनी को पुकारा, यहाँ आओ बेटा। धनी दौड़कर उनके पास पहुँचा। बिन्नी भी साथ में कूदती हुई आई। तुम्हारा क्या नाम है बेटा? धनी बापू। और यह तुम्हारी बकरी है? आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, यह मेरी दोस्त बिन्नी है जिसका दूध आप रोज सुबह पीते हैं। धनी गर्व से मुस्कुराया, मैं इसकी देखभाल करता हूँ। बहुत अच्छा, गांधी जी ने हाथ हिलाकर कहा। अब यह बताओ धनी कि तुम और बिन्नी सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? मैं आपसे कुछ पूछना चाहता था। धनी थोड़ा घबराया। क्या मैं आपके साथ दांडी चल सकता हूँ? हिम्मत करके उसने कह डाला। गांधी जी मुस्कुराए, तुम अभी छोटे हो बेटा, दांडी तो बहुत दूर है, सिर्फ तुम्हारे पिता जैसे नौजवान ही मेरे साथ चल पाएँगे। पर आप तो नौजवान नहीं है, धनी बोला, आप नहीं थक जाएँगे? मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ, गांधी जी ने कहा। मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ, धनी भी अड़ गया। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ना कि ये बच्चा है और ये गांधी जी हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाँ ठीक बात है, कुछ सोचकर गांधी जी बोले, मगर एक समस्या है, अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा? इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊंगा, इसलिए जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा, जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। हूँ, यह बात तो ठीक है, बिन्नी तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ। धनी ने प्यार से बिन्नी का सिर सहलाया, और सिर्फ मैं जानता हूँ कि इसे क्या पसंद है। बिल्कुल सही, तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? गांधी जी प्यार से बोले, जी हाँ करूँगा। धनी बोला, बिन्नी और मैं आपका इंतजार करेंगे, क्योंकि गांधी जी को पता था कि यह बच्चा छोटा है और ये इतनी दूर कैसे जाएगा। तो गांधी जी ने उसको प्यार से समझाया कि मैं जब दांडी से दांडी जाऊंगा तो मैं तो काफ़ी कमज़ोर हो जाऊंगा, तो आऊँगा तो दूध, बकरी का दूध तू मुझे पिलाना और बकरी की अच्छे से देखभाल, यानी बिन्नी की अच्छे से देखभाल करना। तो उन्होंने बच्चे को बहुत प्यार से समझाया। तो ये कहानी आप लोग बहुत अच्छे से इसको पढ़िएगा।